Hey, hello boys and girls. So this is a very very important update on the CA new course. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं या नहीं जानते तो सुन लीजिए, 28 ऑफ जून को, 28 जून को आईसीएआई के council members including the president himself, उन्होंने एक जो है ना लाइव स्ट्रीमिंग किया था और बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स दिए थे। मैं उसी को जो है ना उसका जो क्रक्स निकल के अगर आ रहा है वो मैं आपको बता रहा हूं। तो प्लीज वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, ठीक है, ताकि आप इंफॉर्मेटिव रहें और इंफॉर्मेटिव डिसीजन ले सकें और दूसरों को दिला सकें। तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक देखना, बहुत नए नए चीज आपको पता चलेंगे आज इस वीडियो में। वीडियो को फटाफट लाइक बटन दबा दो और अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट पक्का से करके बताना न्यू कोर्स के बारे में after you watch this video. Channel subscribe कर दो, बेल आइकन दबा दो, because it is the one stop solution for all the CA students. और CA स्टूडेंट्स तुम लोग के लिए रिवीजन भी बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है इंटर फाइनल के लिए। चलो दोस्तों अब बात करते हैं अपडेट्स का, ठीक है, अपडेट्स का। तो अपडेट्स ऐसा है, सबसे पहला चीज CA Final में आपको लग रहा है कि छह पेपर है, मैं आपको बताता हूं CA Final में पहले आठ पेपर होता था, न्यू कोर्स में छह पेपर है, ठीक है। लेकिन क्लैरिफिकेशन के बाद पता चल रहा है कि एक्चुअल में छह पेपर जो है वो तो आपको सेंटर पे जाकर के लिखने हैं, और जो सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल है यानी ऑनलाइन टेस्ट जो आप घर में देंगे, सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल, उसमें चार पेपर आपको क्लियर करना है। तो छह तो जाकर के लिखने हैं और चार क्लियर करना है घर में, तो दस पेपर हो गया, ठीक है। वो चार पेपर क्या क्या है, सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल का चार सेट है, set A, set B, set C, set D. Set A जैसा कि आप जानते हैं इकोनॉमिक लॉ रहेगा, सेट बी जैसा कि आप जानते हैं एससीएमपी रहेगा, सेट सी इलेक्टिव पेपर रहेगा जो आपको कोई भी एक पेपर इलेक्ट करना पड़ेगा, और सेट डी नया आया है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ठीक है, इसमें constitution of India, forensic audit, psychological and philosophy वाला सब्जेक्ट रहेगा। देखो आ, हम लोग इंटर लेवल पर भी पढ़ते हैं कि ऑडिटर जो है ना उसको सामने वाला का साइकोलॉजी जो है ना वो समझ में आना चाहिए, तो उसके ऊपर एम्फेसाइज करने के लिए सेट डी जो है वो इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। ओके, तो ऐसा मत समझना कि छह पेपर हो गया, छह पेपर तो जाकर के तुमको सेंटर में एग्जाम देना और चार सेट तुमको खुद से क्लियर करने पड़ेंगे फाइनल लेवल पर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज जो यहां पर निकल करके आ रहा है, नेक्स्ट बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज है भाई, नेक्स्ट पॉइंट अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ठोक दो। नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहां पर यह निकल करके आ रहा है कि सारे के सारे पेपर्स में एमसीक्यूज इंट्रोड्यूस किए जाएंगे। सारे के सारे पेपर्स में बेटा एमसीक्यूज जो है ना वो इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं, और सब में वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग रहेगा, पच्चीस परसेंट मार्क्स काट लिया रहेगा, मतलब अगर ऑब्वियस पता है एक मार्क का क्वेश्चन है तो पॉइंट टू फाइव काटा जाएगा। नेगेटिव मार्किंग इंस्टीट्यूट ने क्लैरिफिकेशन भी दिया, इसलिए लेकर के आ रहे हैं ताकि वो जय माता दी और तुक्का वाला चीज जो है ना वो तुक्का वाला चीज बच्चे ना करें, गेस वर्क को अवॉइड करने के लिए इंस्टीट्यूट का ये कहना है।
फाउंडेशन लेवल बीसीआर हटाया गया है इसलिए ताकि कोर सब्जेक्ट जैसे कि लॉ, ये इंस्टीट्यूट का क्लैरिफिकेशन है, कोर सब्जेक्ट लॉ का वेटेज बढ़ाया जा सके, जो कि उचित भी है। आर्टिकलशिप को लेकर के बहुत बवाल मचा हुआ था कि पहले तो तीन साल था, अभी दो साल हो गया, तो एक साल तो पूरा ही गायब हो जा रहा है। तो इसके ऊपर इंस्टीट्यूट ने क्लैरिफिकेशन दिया कि भैया चार महीना तो ऐसे भी आप जो है एग्जाम के लिए लीव लेते थे, ठीक है ना, तो आप क्योंकि दो साल का आर्टिकलशिप पूरा आपको करना है, उसके बाद ही आप एग्जाम देंगे, तो फोर मंथ्स का लीव तो भूल जाओ, तो वो एक सौ बीस दिन वहां पर बच जा रहा है, चार महीना वहां पर बच जा रहा है, ठीक है ना। और इन्होंने जो लीव पीरियड है वो वन फिफ्टी सिक्स से ट्वेंटी फोर डेज कर दिया है। टोटल लीव पीरियड वन फिफ्टी सिक्स पहले मिलता था, अभी वो ट्वेंटी फोर डेज लीव कर दिया है, तो वहां पर भी जो है इन्होंने कटौती कर दिया है। राइट राइट गाइस, <clears throat> इसके अलावा ca Inter का अकाउंट्स का जो पेपर है, पहले दो पेपर हुआ करता था, अब ca Inter में केवल एक अकाउंट्स का पेपर होगा। इसके ऊपर इंस्टीट्यूट ने क्या क्लैरिफिकेशन दिया है? इंस्टीट्यूट ने इसके ऊपर क्लैरिफिकेशन दिया है कि बहुत सारे आउटडेटेड टॉपिक्स है अकाउंट्स के सिलेबस में, जो कि अब इंडस्ट्री में प्रैक्टिस नहीं होता है, वो आउटडेटेड टॉपिक्स को हटा दिया जाएगा, इसलिए सिलेबस दो पेपर का कम होकर के सिर्फ और सिर्फ एक पेपर हो जा रहा है। ईआईएस को लेकर के बहुत बवाल मचा था कि सर ईआईएस आपने ca Inter में हटा दिया, सर आप लोगों ने ईआईएस हटा दिया ca Inter में, तो इसके ऊपर काउंसिल ने बोला है कि यह ca Inter में अब नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं कि ईआईएस नहीं है, बोले ईआईएस का जो भी टॉपिक्स है रेलिवेंट सब्जेक्ट्स के साथ पंच किया जाएगा CA Final लेवल पर, और वो रेलिवेंट सब्जेक्ट चार सब्जेक्ट हैं जिसमें ईआईएस को मर्ज कर दिया गया है, DT, IDT, FR and audit, DT, IDT, FR and audit, ठीक है, ताकि जो इंडस्ट्री में डीटी प्रैक्टिस कर रहा है, आईडीटी प्रैक्टिस कर रहा है, अकाउंट्स का कंसल्टेंसी दे रहा है, अकाउंटेंट है, या फिर ऑडिटिंग सर्विस दे रहा है, देन इन दैट केस उसमें जो ईआईएस का नॉलेज है वो रेलेवेंट सब्जेक्ट के साथ ही उस सब्जेक्ट के अंदर पढ़ाया जाए, तो कोई हटा नहीं है, उसको अलग-अलग सब्जेक्ट में पंच कर दिया गया, राइट। और एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट भाई, that important update deserves a separate video, let me tell you, जबरदस्त, मतलब दिल खुश हो जाएगा, तुम्हारा दिल खुश हो जाएगा। वो एक इंपॉर्टेंट अपडेट क्या है, कोई कमेंट बॉक्स में गेस करके मेरे को बताओ, मैं उसके ऊपर एक अलग से जो है ना आपके लिए शॉर्ट वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। और चैनल सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकन दबा कर रखना, और जो अपडेट है ना भाई दिल खुश हो जाएगा, ठीक है, बहुत सारे बच्चों का दिल खुश हो जाएगा, इवन पास्ट स्टूडेंट्स का, ठीक है। तो भाई प्लीज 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 अपना फीडबैक जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, ओके। और भाई तुम बिल्कुल चार्टर्ड अकाउंटेंट बनोगे, बहुत बढ़िया चार्टर्ड अकाउंटेंट बनोगे और अपने परिवार को भी प्राउड महसूस कराओगे, ठीक है, ऐसा मेरा बेस्ट विशेष भी है और ऐसा मेरा मानना भी है। और चाहे वो फाउंडेशन लेवल हो, चाहे इंटर लेवल हो, चाहे फाइनल लेवल हो, MEPL classes आपके साथ हमेशा जुड़ा रहेगा, आपको the best quality education provide करने का कोशिश करेगा। और अ, बिल्कुल निश्चिंत रहिए, मैराथन हो, रिवीजन हो, एमटीपी हो, आरटीपी हो, वो सब आपके लिए जो है जैसे हम लोग लाते आए हैं वैसे लाते रहेंगे, ठीक है। तो it is indeed a one stop solution for all the CA student. Do subscribe the channel and hit the bell icon, and if you like the video share जरूर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ। बस समझ लेना कि uh, मैं जो रिविजन्स वगैरह करवाता हूँ उसका गुरु दक्षिणा मिल गया। Thank you, lots of love, stay connected with me guys and all the best.